कसूरी मेथी का दोस्तों स्वाधी तना अच्छा होता है कि किसी भी सबजी में डल जाये पहुती बड़ीया टेस्ट आता है तो आज में आप से भी के सामने वैसे तो ये बजार में मिलती ही है लेकिन कभी हमें बजार में नहीं मिलती ही या हम नहीं जा पाते हमें घर पे ही इसको किस तरीके से स्टोर करके रखे हैं जिससे हमारे घर पे ही ये बनी रहे और हमेशा साल भर के लिए इसको स्टोर करके कै तो सबसे पहले हमारी मैथी हरी मैथी दूसरी कलें हैं इस प्रम हेज़ तो हम इसको हम कम से कम धूप में सुखाएंगे दो दिन के लिए धूप में सुखाएंगे तो दो दिन के लिए हमारी सुखे रड़ी हो जाएगी अगर आपके घर में धूप नहीं आती है तो आप इसको फैन के नीचे भी सुखा सकते हैं फैन के नीचे ये लगवक तीन दिन लग और फिर भी आपको इसको पंक्खे धूप की थोड़ी एक दो घंटे की धूप दिखानी पड़ेगी जिससे इसका घीला पन है वो निकल जाएगा और फिर इसको हम अच्छी तरीके से सुखा लेंगे तो यहाँ पर देखिए धूप में अच्छे से सुखा रही हूँ तो जैसे कि मैंने आपको बताया जैसे कि हम जिसके घर में माइक्रावन होता है उसके लिए तो पांच मिनिट में ही कसूरी मैथी बनके रेडी हो जाती है और माइक्र आवन नहीं है और घर में धूप भी नहीं आती है तो वो फैन के नीचे जैसे मैंने बताया आपको दो दिन के लिए फैन के नीचे इसको सुखा लीजिए और धूप में एक दो घंटे के लिए रख दीजिए जिससे उसका जो गीला पन होता है मैती में वो का कंटेनर है लेकिन तो भी मैं चिट चिपका देती हूं जिससे मुझे याद रहे कि ये किस चीज का डिपा है इसलिए आसानी होती है फटा-फट से इसको उठाया और अपने डाला तो ये देखिए ये मेरा साल भर के लिए कसूरी मैथी का कंटेनर तयार है दोस्तों अग लाइक सब्सक्राइब जरू कीजिएगा धन्यवाद फिर मिलती हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई